मित्रों, आखिर कैसे बनाए तीस हजार करोड़ का और फास्टेस्ट ग्रोइंग fintech startup, आइए जानें। वक्त में पीछे जाके 1967 में जब बैंक्स ने अपने हाथों में ली कमान आपके पैसे को रखने और बांटने की एटीएम्स के द्वारा, तब गोपी ने लाइन के धक्के ना खाने के लिए पहली बार एटीएम का इस्तेमाल किया और उसको लगा जिंदगी हो तो ऐसी हो। 1970 में गोपी की नौकरी विदेश में लगी, जब नास्डैक जो पहला डिजिटल स्टॉक एक्सचेंज और स्विफ्ट सिस्टम की शुरुआत हुई और नए मनी ट्रांसफर और इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस जब उसे देखने को मिले तो उसको लगा जिंदगी हो तो ऐसी हो। फिर जिंदगी में उथल पुथल मचती है और आता है 2008, वो क्राइसिस जिसने इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिशनल बैंकिंग सिस्टम्स में एक भूचाल ला दिया। तब इंट्रोडक्शन होता है नए फिनटेक के दौर का, digital wallets, crypto currency, small ticket loans जब गोपी के सामने आते हैं उसको लगता है जिंदगी हो तो ऐसी हो वरना इससे अच्छी हो। इकतीस बिलियन डॉलर्स इस समय ये मार्केट साइज है fintech Industry का और 84 बिलियन डॉलर 2025 में 22% की ग्रोथ के साथ ये चला जाएगा। और ये नंबर के लिए जिम्मेदार है कोविड भी। हम सब जानते हैं 14 लाख नए रिटेल इन्वेस्टर जुड़े 2020 के बाद और अभी भी लगभग 3% लोग ही हैं जो इन्वेस्ट करते हैं स्टॉक मार्केट में। इन सब के बावजूद तो मित्रों एक बात समझने जैसी है, जो स्टार्टअप इस समय Fintech Industry में है वो फोकस करते हैं wealth management और इन्वेस्टमेंट के ऊपर, जिनका स्कोप इस समय और आगे आने वाले कल में सातवें आसमान पे होगा। जीरोधा इंडिया के गिने चुने स्टार्टअप में से एक है जो प्रॉफिटेबल है बूटस्ट्रैप स्टार्टअप होने के बावजूद। तो इससे समझ में आ जाता है कि पावर ऑफ इन्वेस्टमेंट कहाँ आप देखते हैं आगे आने वाले कल में, जहां हर दिन आपको नए इन्वेस्टमेंट और wealth management एप्स देखने को मिल रहे हैं। उसमें तीन नाम आपके लोगों के दिमाग में सबसे ज्यादा इस समय चल रहे हैं, grow, Ind money, small case और ET Money. लेकिन ET Money ने कैसे अपने कंपटीशन को एक GENIUS Strategy से मात दी कि आज वो fastest growing fintech startup बन चुका है। ET Money उन पहले स्टार्टअप्स में से एक है जिन्होंने वेल्थ टेक को इंट्रोड्यूस किया। जी हाँ, वेल्थ टेक और फिनटेक अलग फल हैं एक ही पेड़ के। एग्जाम्पल के तौर पे पेटीएम, फोन पे, राजोर पे, स्ट्राइप, जिसे हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को आसानी से और ऑफर्स के साथ कर सकते हैं, वो सब आते हैं फिनटेक के अंदर। Groww, Ind money, ET money, small case, Zerodha, ये गिने जाते हैं वेल्थ टेक के अंदर। तो ऐसी क्या बात है fintech startups जहां चाहते हैं कि वो वेल्थ टेक की तरफ जाएं। जब आप देखते हैं पेटीएम, फोन पे जैसे स्टार्टअप्स इन्वेस्टमेंट ऑप्शन भी ला रहे हैं, लेकिन ग्रो और ET Money जैसे स्टार्टअप्स ऑनलाइन पेमेंट की तरफ नहीं जाते। चलिए इसके लिए मैं आपको दो ऑप्शन देता हूं। पहला, आप पैसों को ले सकते हैं और दे सकते हैं, और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप पैसों को बढ़ा सकते हैं। तो कौन सा ऑप्शन चूज करेंगे आप? यही खास बात है वेल्थ टेक की।
जहाँ पैसा आता है जाता है लेकिन बढ़ता भी है, और जहाँ पेटीएम फोन पे में गला काट कंपटीशन चल रहा है, फाइनेंशियल रिपोर्ट्स लॉस में है और कमीशन ऑन ट्रांजैक्शन भी इतना ज्यादा नहीं है, और ऊपर से लोगों की मेंटेलिटी जो मजबूर करती है फिनटेक्स को वेल्थ टेक में जाने के लिए। लेकिन फिर आते हैं ET Money जैसे स्टार्टअप्स जो मुकेश कालरा के अंडर एआई और डेटा बेस्ड वेल्थ टेक लेके आते हैं और सब कुछ बदल जाता है। और फिर एक सवाल आता है कि कैसे जहां जुलाई 2021 से जुलाई 2022 में मार्केट इतना वॉलेटाइल था, तब भी इन्होंने 48% की ग्रोथ पाई और 30,000 करोड़ के पोर्टफोलियोज तक पहुंचे और अपने प्रतिद्वंदियों को एक स्ट्रेटेजी से ही मात दे दिया। हम सभी जानते हैं कि वेल्थ टेक का एक मेन सोर्स होता है एसआईपी और म्यूचुअल फंड्स। हाँ, ये भी एक बड़ा रीजन है वेल्थ टेक के ग्रो होने का, जिससे आप इजीली एसआईपी और म्यूचुअल फंड कर सके, लेकिन उसमें भी अनबायस्ड प्लेटफॉर्म बहुत कम देखने को मिलते हैं जो बिल्कुल चार्ज ना लें आपसे। ये खास चीज तो बनाता ही है ET Money को, लेकिन ये वो स्ट्रेटजी नहीं है जिससे इन्होंने इतनी ग्रोथ हासिल करी। उनके डिसीजन मेकिंग टूल्स ने उनकी ग्रोथ को 100 करोड़ से 30,000 करोड़ तक पहुंचाया दो साल के अंदर। तो आखिर ये स्ट्रेटजी काम कैसे करती है? ET Money अपने सब्सक्राइबर से कमीशन नहीं लेता, तो ये डिसीजन मेकिंग टूल्स बना के अपनी GENIUS Strategy को इम्प्लीमेंट करते हैं, जहां इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज के साथ एसेट एलोकेशन एडवाइजरी देते हैं ये, जहां बाकी लोग मार्केट टाइमिंग पर फोकस करते हैं। और यही तो सबसे बड़ी बात है, आप इसको वेल्थ टेक, फिनटेक कुछ भी कह लें, लेकिन ET Money सबसे ज्यादा कमाता है अपनी कंसल्टेंसी से। जी हाँ, ये कंसल्टेंसी स्टार्टअप भी आप गिन सकते हैं। कंसल्टेंसी एक बहुत खास मार्केट बन चुका है, क्योंकि सेम कंसल्टेंसी स्टार्टअप जो 23 साल के लड़के ने चालू किया वो आज 100 करोड़ से ज्यादा कमा चुका है। उसका वीडियो मैंने आई बटन पे दे दिया है, आप चेकआउट कर सकते हैं इस वीडियो के बाद। लेकिन ET Money सिर्फ कंसल्ट करने पे नहीं रहता, ये आपको सजेस्ट करता रहता है कि मार्केट ट्रेंड्स के ऊपर, जिससे आप हायर रिटर्न्स को ले सकते हैं, और जहां हायर रिटर्न्स वहां इंडियंस।
यार मार्केट कभी अप कभी डाउन, कब इन्वेस्ट करूं?
किसमें इन्वेस्ट करूं? कितना इन्वेस्ट करूं?
मार्केट तो चढ़ गया, पर अब प्रॉफिट्स बुक कर लूं या इन्वेस्टेड रहूं?
ET Money की ये स्ट्रेटजी एक लेवल और ऊपर पहुंची जब उन्होंने लॉन्च किया अपने जीनियस प्रोग्राम को, जो कि एक सब्सक्रिप्शन बेस्ड रिकमेंडेशन प्लेटफॉर्म है जो इन्वेस्टर के पर्सनैलिटी के हिसाब से उनका पोर्टफोलियो बनाती है। ये वही सिस्टम है जिसके एग्जांपल के तौर पे आप प्रांजल कामरा जी के फिनोलॉजी को ले सकते हैं। पर्सनैलिटी के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करना एक नए दौर का फिनटेक एरा को बताती है और लोग हमेशा इंटरेस्टेड रहते हैं जानने को कि उनकी पर्सनैलिटी के हिसाब से कौन सा नया स्टॉक आया है, कौन सी नई इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी आई है सबसे अच्छी, जिससे उनका लॉन्ग टर्म गोल्स आसानी से पूरा हो सके। कालरा का ये मानना था इस स्ट्रेटजी को इम्प्लीमेंट करने से पहले कि लोग डिसीजन मेकिंग के नाम पे एजु फिनटेक के कॉन्सेप्ट को रन करते हैं, वो एजुकेशन पे फोकस करते हैं। वहीं ET Money डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो के हिसाब से स्ट्रेटजीज बना के जिससे प्रॉफिट बढ़ सके और लॉसेस कम हो सके और इकोनॉमिक डाउनटर्न या मार्केट वॉलेटिलिटी के हिसाब से हायर रिटर्न्स मिल सके उनके इन्वेस्टर्स को। यही काम हाल ही में इंड मनी ने भी किया और उनको एक अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला। लेकिन ET Money के केस में ये चीज 96% इन्वेस्टर्स को रिटेन कर गई और उनमें से 60% लोग महीने में इन्वेस्ट भी करते हैं सिर्फ इनकी एक मेंबरशिप से, यानी सब्सक्रिप्शन मॉडल से। और हाल ही के सेबी के ईओपी फ्रेमवर्क से इन्हें और ज्यादा बूस्ट मिला, जहां ET Money के पास कंसल्टेंसी पेपर है जो इन्हें एग्जीक्यूशन ओनली प्लेटफॉर्म बनाता है। यानी सिंपल मतलब ये है कि ET Money अपनी म्यूचुअल फंड सर्विस को मोनेटाइज भी कर सकता है। लेकिन आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि फिनटेक का फ्यूचर आरबीआई डिसाइड कर चुका था अपने एक डिसीजन से, वो लेफ्ट वाली वीडियो में देख लेना और राइट वाली वीडियो में fintech startup आइडिया बिल्कुल ब्रेनस्टॉर्म्ड और यूनिक कैसे मिलेंगे वो मिल जाएगा आपको। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।